जय हिंद भाई सभी को, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ भाई सभी अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो ए आर ओ भी बचे हुए हैं, मतलब 2023 का जो Second Batch है उसकी जो भर्ती चल रही है। जैसे कि बहुत सारे ए आर ओ हैं, जम्मू है, जालंधर है, जबलपुर है, और स्क्रीन पर आपको सारे जो ए आर ओ हैं वो दिखाई दे रहे हैं। तो इनमें आप देख लेना, आपका भी ए आर ओ इसमें होगा, ठीक है। जिसके मतलब Second Batch है 2023 का जो अभी भर्ती चल रही है, जिसके फिजिकल चल रहे हैं। तो इसकी जो कट ऑफ है, Final Cutoff, वो कितनी मतलब आसपास रह सकती है, क्योंकि देखो यार अग्निपथ की जो भर्ती हुई थी जिसमें पहला एग्जाम हुआ था, जो फर्स्ट बैच है, तो उसके आधार पर जो भी कुछ है सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। जब फर्स्ट बैच की जब भर्ती हुई थी उस टाइम भी मैंने वीडियो बनाया था, तो आपने देखा होगा कि वो कट ऑफ लगभग लगभग उतनी ही थी जितना मैंने आपको बताया था उस वीडियो में। देखो सबसे पहली चीज़ ये आती है कि आर्मी के अंदर ना कभी आपको ये नहीं बताया जाता कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। जैसे कि आप एग्जाम देखा है तो उसके अंदर ये नहीं बताया जाता कि एग्जाम के अंदर आपके कितने नंबर बन रहे हैं। वो सिर्फ इतना अंदाज़ा लगाते हैं जो भाई 40 करके आया है उसके 80 नंबर बन रहे हैं, जो 35 कर आया उसके 70 नंबर बन रहे हैं, जो 32 प्रश्न जिसके सही है उसके 64 नंबर बन रहे हैं। मतलब एक प्रश्न 2 नंबर का होता है, 50 प्रश्न आते हैं 100 नंबर के, तो इस प्रकार से उसका सिर्फ अंदाजा लगाया जाता है। और प्लस में gd की अगर बात करें तो उसमें 100 नंबर का फिजिकल होता है, मतलब एक्सीलेंट रनिंग और 10 बीम अगर आप लगाते हो तो उसमें आपके 100 नंबर फिजिकल के बन जाते हैं। बाकी जो टेक्निकल और क्लर्क से हैं वो अपना जो है फिजिकल के नंबर आप जोड़ लेना, ठीक है। मिलते हैं तो नहीं है, लेकिन आप उस हिसाब से अपने फिजिकल के नंबर लगाते हुए चलना, और एनसीसी के नंबर भी आपको लगाते हुए चलने हैं, ठीक है। एनसीसी के ऊपर मैंने पहले वीडियो बनाया था, चैनल पर आपको मिल जाएगा, नहीं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा किस ट्रेड के अंदर कितने कितने मतलब नंबर मिलते हैं एनसीसी के और किस सर्टिफिकेट के कितने नंबर मिलते हैं। वो वीडियो आप देख लेना, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ भी आ जाएंगी, ठीक है। और मैं काफ़ी सारी जानकारी आपको जो है आपको बताता रहता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल के द्वारा, तो आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। आगे भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन और जानकारी मिलती रहेंगी, ठीक है। उसके बाद अगर कट ऑफ की बात करें तो भाई आप कम से भी कम ना है ना तो 170 प्लस कट ऑफ मान के चलो, ठीक है। क्योंकि मैं पिछले रिजल्ट के आधार पर आपको बता रहा हूँ, पिछले रिजल्ट की जो कट ऑफ थी वो 160 से और 180 के बीच में रही थी, ठीक है। उसमें क्या था कि जिस भाई के मतलब 30 प्रश्न लगभग सही थे तो 60 नंबर उसके वहाँ पर बन गए, और जो है मतलब 100 नंबर का फिजिकल था तो 160 के आसपास जिसके नंबर बने थे उसका फाइनल मेरिट लिस्ट में जो है रोल नंबर आ गया था सिलेक्शन के लिए, फाइनल सिलेक्शन के लिए। कुछ भाई तो ऐसे होते हैं जो मतलब सब कुछ क्लियर करने के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट में रह जाते हैं। एक भाई था हमारे यहाँ से, उसकी लास्ट भर्ती थी और उसके लगभग 25 के आसपास उसने प्रश्न किए थे पेपर के अंदर, तो उसका जो फिजिकल के लिए मेरिट बन गया था। उसके बाद वो फिजिकल देने गए, 100 नंबर का फिजिकल था, तो फाइनल में उसके इतने नंबर नहीं बन पाए, फाइनल मेरिट लिस्ट में वो बाहर हो गया था। तो बहुत सारे भाइयों के साथ ऐसा भी हो जाता है। तो आप कट ऑफ लगभग 160 से प्लस प्लस आप लगा के चलना। 160 प्लस अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए आ जाएगा आराम से, ठीक है। जिनका अट्ठासी नंबर का फिजिकल है वो एग्जाम में अपने ज़्यादा प्रश्न कर लेना तो आ जाएगा, ठीक है। तो भाई ये थी Final Cutoff से संबंधित इन्फॉर्मेशन और जानकारी। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ भी आई होंगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आगे भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन और जानकारी मिलती रहेंगी। जो भी भर्तियाँ होती हैं Indian army, air force, navy और पैरामिलिट्री की सारी जानकारी मैं आपको इस यूट्यूब चैनल पर देता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।